Hello friends, my name is Anoop Singh और आप देख रहे हैं CNC tech skill channel. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जो टर्निंग मशीन होती है उसके अंदर जो माइक्रो प्रोग्राम की से OFFSET कैसे लेते हैं, राइट। उसके ऊपर मैंने एक टेपर मिलिंग का ये प्रोग्राम लिखा है, थोड़ा सा छोटा सा प्रोग्राम है और इसमें मैंने जो OFFSET का यूज किया है वो OFFSET आपको मैं आज बताने वाला हूँ कि इस OFFSET का यूज हम कैसे करते हैं, राइट। तो इस OFFSET को हम जब यूज करते हैं तो मशीन में हमें क्या-क्या करना होता है ये चीज़ भी आपको बताऊंगा। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जैसे हम आप लोग काम करते होंगे CNC में तो आप लोग OFFSET कैसे लेते हैं। एक मिनट में आपको थोड़ा सिमुलेटर पे क्लियर कर दूं। जैसे आप लोग OFFSET लेते हैं, टूल को पार्ट पे टच कराते हैं और उसके बाद एक्स जीरो और एक्स का डाया डाल के और जेड का, एक मिनट, जैसे मैंने बोला कि हमें OFFSET लेना है यहाँ पे, तो इस तरीके से आप लोग टूल को टच करा लेते हैं और OFFSET आप OFFSET में एक्स और जेड यहाँ भी ले लेते हैं। तो देखिए, अपना लेने का अलग-अलग तरीके है OFFSET का, बट जो चीज़ें मैं अभी बताने वाला हूँ, जैसे आप लोग देखते होंगे बीएमसी में, बीएमसी में जो OFFSET ली जाती है, हमारा पुराना वीडियो है उसको आप देख सकते हैं, यूट्यूब पे अवेलेबल है। तो जैसे हम बावन इक्कीस जो हमारा चौवन का एक्स का होता है, बावन बाईस चौवन का वाई होता है, ये जेड होता है, we axis होता है। तो इस तरीके से हम बीएमसी में जैसे माइक्रो बनाते हैं और उसके बाद OFFSET लेते हैं। उसी प्रकार CNC का दूसरा जो OFFSET लेने का तरीका है जी टेन, ये भी मैं बता चुका हूँ कि CNC में OFFSET कैसे लिया जाता है। जी टेन में हो तो हम कैसे लेंगे, आज मैं बताऊंगा आपको कि अगर हमें माइक्रो में लेना हो, माइक्रो डालकर और OFFSET लेना हो तब कैसे लेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि माइक्रो बहुत इम्पोर्टेंस होता है। आपको अगर सीख लीजिएगा तो आपका ग्रोथ और आपके स्किल को इम्प्रूव करने में आपको हेल्प मिलेगा, राइट। तो ये चीज़ें इसमें अगर आप जी टेन में कैसे CNC में हम जी टेन का डालकर OFFSET लेते हैं, अगर वो आप अभी तक नहीं देखें तो वो भी आप जाके देख लीजिएगा चैनल पे ही G ten G eleven C N C program के नाम से ये वीडियो है और इसमें आपको पूरा सिखाया गया है कि एक टूल दो तीन चार पाँच छः सात आठ दस टूल तक आप आराम से ले सकते हैं। डायरेक्ट उतने होते नहीं लेकिन आप उतना यूज कर सकते हैं, राइट। तो आज हम सीखने वाले हैं कि अगर सीएनसी में बात करें तो एक टूल, आठ टूल बेसिकली लोड होते हैं टर्निंग मशीन में। तो जो हमारा टर्निंग मशीन में टूल लोड होता है, आठ टूल लोड होते हैं। अगर आठों टूल हमें अगर चलाने हो तो हम माइक्रो के जो प्रोग्राम बनाने वाले हैं, हम क्या करेंगे कि कभी-कभी देखिए माइक्रो ज़्यादातर हमारे सेफ्टी के लिए यूज होता है, सेफ्टी के लिए यूज होता है। कोई वर्क में अगर करेक्शन कर दिया तो हमारा मशीन एक्सीडेंट हो जाता है। अगर मान लीजिए हम वर्क के बात करें या OFFSET के बात करें तो यहाँ पे कोई करेक्शन डाल जा सकता है। तो उसके लिए अगर हमें करेक्शन को रोकना है कि हम कैसे माइक्रो प्रोग्राम बना दें जिससे हमारा यहाँ पे अगर कोई भी वैल्यू कोई पुट कर दे या कोई OFFSET जीरो कर दे तो हमें उतना कोई फर्क ना पड़े, राइट। तो उसके लिए देखिए यहाँ पे जो यूज होता है एक्स के लिए आप देखिएगा तो सत्ताईस सौ सत्ताईस जीरो वन ये हमारा एक्स के लिए यूज होता है। और ये कहाँ तक यूज हो सकता है, इसे आप बीस तक इजीली यूज कर सकते हैं, लेकिन हमें आठ तक ही ज़रूरत पड़ता है क्योंकि हम आठ टूल ही बांधते हैं, राइट। तो इसको आप आठ दस तक यूज कर लीजिए। सत्ताईस जीरो सत्ताईस सौ दो अगर डालिएगा, अगर अट्ठाईस सौ दो डालिएगा तो दो आपने दूसरा टूल चलाइएगा उसका OFFSET हो जाएगा। और इसी प्रकार जब सत्ताईस जीरो थ्री डालिएगा, अट्ठाईस जीरो थ्री डालिएगा तो एक्स का सत्ताईस जीरो वन में हो जाएगा और अट्ठाईस का इसमें हो जाएगा। और आप उसके बाद यहाँ पे अपना प्रोग्राम लिख दीजिए। इससे पहले मैंने टेपर में माइक्रो कैसे बनता वो भी बताया था, लेकिन आज जो अपना प्रोग्राम है वो जैसे टू डी का ड्राइंग है, इसके अकॉर्डिंग हमने बना रखा है, जो कि आपको ये चीज़ें मैं अभी चला कर दिखा दूंगा। और ये जो हम दिखा रहे हैं इसी का प्रोग्राम है, तो आप लोग यहाँ से देख सकते हैं प्रोग्राम कैसे बनाया गया है। तो इस तरीके से हम इजली, मेरा मेन फोकस था कि आपको सीएनसी में टूल का OFFSET माइक्रो में कैसे बनाया जाता है, राइट। इसको बताने का हमारा मेन उद्देश्य था। अगर हम दूसरे के दूसरा टूल के बात करें तो हैच सत्ताईस जीरो टू सॉरी सत्ताईस जीरो टू इक्वल टू मान लीजिए जो भी आप मान लीजिए चार सौ माइनस चार सौ पाँच आ गया, ठीक है, जीरो पॉइंट जीरो, ये हमारा दूसरा टूल हो जाएगा। और अट्ठाईस जीरो अट्ठाईस जीरो टू इक्वल टू तीन सौ पंचानवे पॉइंट ज़ीरो। इस तरीके से आप लिख सकते हैं और इसके आगे आप जैसे टूल नंबर लिख सकते हैं, टूल नंबर दो, मैंने यहाँ एक्स वाई इसलिए लिख दिया कि आपको पता रहे, और टूल नंबर एक, ये सॉरी टूल नंबर दो का ये हमारा जेड है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे जो ज्योमेट्री का ऑफसेट होता है उसको डाल के हम प्रोग्राम को बना सकते हैं। अगर आपको इसमें करेक्शन करना हो, राइट, तो इसका वियर का भी ऑफसेट आता है, शायद बारह जीरो वन है, उसको आप उसको भी ट्राई कर सकते हैं। नहीं तो आपको अगर क्या करना होता है, जैसे माइक्रो में क्या होता है, जितना ट्रिग्नोमेट्री वाले हमारे सिंबल होते हैं या साइन कोस टेन होते हैं, ये सारा कुछ अगर हम लिख दें तो वो ऑटोमेटिक रीड कर लेता है, राइट। तो अगर हमें डाया यहाँ प्लस करना है तो आप यहाँ पे डायरेक्ट प्लस के दबाइए और जीरो पॉइंट टू, माने अगर पॉइंट टू प्लस करना है तो यहाँ डाल दीजिएगा तो ये ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर लेगा। इस तरीके से हम इसमें करेक्शन भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बता दूं कि मैंने जो प्रोग्राम डाला है ये वही प्रोग्राम है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। आपको अगर इसमें देखिएगा तो एडिट करके आपको मैं दिखा दूं, जैसे प्रोग्राम इसमें पूरा ओपन नहीं हो रहा है। अब देखिएगा तो हमने तो यहाँ तक तो डाल दिया। इसके बाद देखिए स्पिंडल पचास जो हमारा ओवर स्पिंडल है वो जाता है, सेट कर दिया जाता है इससे स्पीड को। और उसके बाद आप नीचे देखिएगा तो यही प्रोग्राम को हमने डाल रखा है। तो मैं कोशिश करूँगा कि जैसे मैंने आपको पहले ही बता चुके हैं कि अगर हम प्रोग्राम माइक्रो प्रोग्राम में कुछ भी काम करते हैं ना, वो चीज़ें हमें अंदर से ऑफसेट से कंट्रोल करेंगे तो नहीं होगा, राइट। तो मैं वही चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ जो कि इसके वर्क में है। वर्क में अब हम कैसे जो हम बना रखे हैं इसके लिए तो वो कैसे यूज होगा। देखिए जैसे अभी यहाँ पे ऑफसेट पर आप क्लिक कीजिएगा, वर्क में आइएगा तभी यहाँ जीरो जीरो है, बट जैसे हमारा मशीन रन हो जाएगा तो ये डाटा वहाँ पे अपडेट हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको चला के दिखा दूँ एक बार। मशीन का डोर क्लोज करना पड़ेगा और हम थोड़ा सा साइड से देखेंगे। तो अब हम मशीन को मेमोरी में लगा देते हैं और साइकिल को स्टार्ट कर देते हैं। तो देखिए मशीन उस चीज़ को वहाँ पढ़ लिया है और यहाँ पर अभी कटिंग हो रहा है और इसमें देखिए कूलेंट भी चल रहा है। बहुत ऐसे सिमुलेटर के और सारे जो वर्जन है उसमें नहीं चलता है, लेकिन इसमें कूलेंट भी चल रहा है और ये अपना प्रोग्राम रीड कर रहा है। अब यहाँ से ये टेपर टेपर जो ऑपरेशन था वो कट कर फिनिश हो गया। इस तरीके से हम माइक्रो में अपना OFFSET को डालकर, वर्क OFFSET को डालकर हम प्रोग्राम बना लेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।